जैहिन दोस्तों जम्मु कस्मीर के कुम्पवाडा में शही जवान अमरीक शिहा का हिमाचल पर्देश के उनु जिल्ले में उनके पैतरे गाउ गणु मदवाडा में अंतिम सस्कार किया गया शहीद को उनके बेटे अविनव ने मुख्यागने दे कर अंतिम बिदाई दी शहीद को सरधाजली देने के लिए जन सैलाव उमण पड़ा गौरतराबे के हवालदार अमरीक शिहा 49 शाल बीते मंगलवार को कुमपाड़ा में हुए हाथसे में बिरगती को प्राप्त हुए थे साल 2001 में वहाँ भारते सैना में भरती हुए थे इननों उनकी तैनाती माजल सक्टर में थे शहीद का पार्तिक सरीर घर पोचते ही चीख बुगार मच गई शहीद की पत्री रूची बेटा अविनो मा उशा देवी पिता धरमबाल सियां बड़े भाई अमर्जी सियां चोटे भाई अर्दीम सियां के साथ साथ हर कोई रूपड़ा शहीद अमर्जी सियां का चेरा देखते ही उनकी पत्री और मा बेशुद हो गई दोनों को नातेर इसदारों और इस्तानी लोगों ने शंतावना दी इसके बाद पार्तिक दे को अंतिम दरसनों के लिए रखा गया इस दोरान अंतिम संसकार के रसमें पूरी की गई और बेटे ने पिता को मुख्याग दे दी यहां नजारा देकर हर कोई फूट फूट का रूपड़ा तो दोस्तों मैं भगवान से यही दुआ करता हूँ कि बीर बलिदानी अमरीक सिहां जी की आत्मा को भगवान अपने स्रीचरणों में इस्तान दे और इस दुख की घड़ी में उनके परिजनों को दुख सहन करने की छमता दे जब तक सुरा चांद रहेंगे तब तक बीर बलिदानी आपका नाम रहेगा कि कुस नसीब होते हैं वो लोग जो वतन पे मिट जाते हैं मर कर भी वो लोग अमर हो जाते हैं करता हूँ तुम्हें सलाम ऐ वतन पर मिटने वालो तुमारी हर सांस में बसता तिरंगे का मान है कि जमाने भर में मिलते हैं आशिक कई मगर वतन से खोपसूरत कोई सनम नहीं होता नोटों में भी लिपट कर सोने में भी सिमट कर मरे है कई मगर तिरंगे से खोपसूरत कोई कफन नहीं होता कभी ठंड में ठुटुर कर देख लेना कभी जलती धूप में चल कर देख लेना कैसी होती है मुलक की हिपाज़त कभी शरत पे चलके देख लेना तो दोस्तों वीडियो को अन देखा ना करें देश के लिए अपने प्राणों की आहोती देने वाले उन भी रिबलिदानियों के लिए इस वीडियो को एक लाइक एक सियर और हमारे इस यूटूब चैनल को जरूर सस्क्राइब परें आप से फिर मुलाकात होगी किसी नई अपडेट के शाथ अब तक के लिए जैहिन वंदी महतरम